मानिनिये ब्रधात बड़ा प्रधान श्रीये आपेला मूल मंत्र घरे रहो, सुरक्षित रहो, स्वस्त रहो अने जवाबदार बनो अने जवाबदार बनाओ थी शरू करूछुुुुुुुुु रेड जोन मा अने खास करीने कंटेन्मेंट एरिया मा संक्रमण वधे नहीं अने आवा विस्तार मा थी संक्रमण बाहर ना विस्तार मा फैलाये नहीं। ते माटे समग्र राज्यमा शक्य तेटला वधू फोर्स साथे पूर्ती सुरक्षा वेवस्ता जाडववामा आवी रही छे। खास करीने एहमदाबाद शेहर ना अमुक विस्तारों मा संक्रमण वधीरेव छे जेथी एहमदाबाद शेहर ना आवेल कंटेन्मेंट एरिया नी सुरक्षा ने वधू सघन बनाववा निर्णे सरकार द्वारा करवा मा आयेवो छे। ये थी हवे कंटेन्मेंट एरिया नी सुरक्षा माटे पैरामिलिटरी नी वधारेनी कंपनियों तैनात करवा मा आवनार छे। केंद्र सरकार तरफ ती राज्यने पैरामिलिटरी नी वधू सात कंपनी पन फाडवा मा आवेल छे। जे माँ छो कंपनी B.S.F. अने एक कंपनी C.S.F. नो समावेश थाये छे। आप एकी चार कंपनी B.S.F. कंटेन्मेंट एरिया नी सुरक्षा माटे एहमदाबाद शहर ने फाडवा माँ आवे छे। आ उपरांत एक कंपनी Rapid Action Force पन एहमदाबाद शहर ना आई एरिया कंटेन करवा माटे आपवा माँ आवी रहे छे। आम अगाव फाडवा माँ आवेल पहलो मिलिटरी नी त्रण कंपनी अने हाल माँ फाडवा माँ आवेल पांच कंपनी मडी ने CAPF ना कुल आठ कंपनी एहमदाबाद शहर ना कंटेन्मेंट एरिया आसपास अभेद किलाबंदी साथे नी संपुन सुरक्षा वेवस्ता गोठावा माँ आवी रहेल छे। साथे साथे S.R.P. अने पैरमिलिटरी भेगा थाईने एहमदाबाद पासे हवे एहमदाबाद शहर पुलीस फोर्स उपरांत 38 कंपनियों S.R.P. अने पैरमिलिटरी भेगा थाईने आपी देवा माँ आवी रहेया छे। राज्यना अन्य शहर सूरत ने वदोदरा ना कंटेनमेंट एरिया माँ पन C.P.F. नी सुरक्षा जाडवा माँ आवी रहे छे। सूरत शहर मा आगाउ त्रण कंपनी फाडवा मा आवेल हती ते उपरांत वधू त्रण कंपनी पैरमिलिटरी फाडवा मा आवी रही छे। जेथी सूरत मा आवेल कंटेनमेंट एरिया ना बंदोबस्त माटे कुल 6 कंपनी पैरमिलिटरी तेनात करवा मा आवशे। पैरामिलिटरी फोर्स ना जवानों अने राज्य पुलीस ना अधिकारियों अने कर्मचारियों ना खुबज उचा मनोबल साथे संक्रमन सामेनी आ लडाई मा अविरत काम करी रहया छे अने आगड़ पन ते लोकोंने संक्रमन थी बचावा माटे पोतानी आ फरज रूपी सेवा चालू राक्षे तेव मने संपूर्ण विश्वास छे फरज परना तमाम जवानोंने मास्क आपवा मा अवेल छे उपरांत तमाम जवानोंने दिवस दर्मेयान समय आंतरे ड्रिल नी जेम पोताना हाथ साबू तथा सानिटाइजर थी साफ करता रहे तेवी पंड सूचना आपवा मा अवेल छे रेड जोन सिवाए ओरेंज जोन अने ग्रीन जोन माँ पन सरकार्श्री नी गाइडलाइन प्रमाने संक्रमन रोकवा जरूरी एवी तमाम सुरक्षा वेवस थाओ सुचारू रीते कारेरत छे श्रमिकों ने तेमना वतन मां मोकलवानी प्रक्रिया पन हवे आयोजन बद अने नियमित रीते चाली रहेल छे खास करीने रेड जोन, औरेंज जोन अने ग्रीन जोन एम त्रणे प्रकार्णा जोन मां प्रतिबंदिप छे एवा अमुक बाबतों लोगों ध्यान मां राखे एक खुबज जरूरी छे खास करीने पहली बाबत छे सरकार्णी गाइडलाइन मुझब तमाम प्रकार्णा जोन मां तमाम प्रकार्णा धार्मिक स्थानों अने धार्मिक मिलावडाओ बंद राखवाना रहे छे जेथी लोकों ने तमाम धर्मना वडाश्रियों ने फरी अपील छे कि धर्म स्थानों बंदज राखे अने कोई धार्मिक हेतू माटे लोकों एकठा ना थाए तेनू ध्यान राखे पुलीस द्वारा तमाम धर्मिक स्थानों दियमित रीते चेक करवा माँ आवे छे अने जो कोई जग्याओ लोगों भेगा थाता हुआनू ध्याने आवशे तो कार्यवाई जरूर थाशे गई काले एमदावाद चहर माँ एक गुरुद्वारा खाते भेगा थेला लोगों विरुद्ध केस पन करवा माँ आवेल छे त्रणेक प्रकारना जोन माँ प्रतिबंदित होए तेवी बीजी बाबत छे शिक्षन संस्थाओ अने मनोरंजन माटे स्थलो शाला कोलेजों, थियेटरों, मौल, मैरेज हॉल, पार्टी प्लोट, बगीचा, पार्क विगेरे जेवा स्थलों के जहां वधु मोटी संख्यामा जहां लोगों भेगा थाई शके तेवा सरकार्नी गाइडलाइन प्रमाणे ना तमाम स्थलो पन बंद राखवाना रहे छे जेथी आवास्थानों येना सरंक्चालकों अथ्वा मालिकों ये आवास्थलो बंद रहे अने लोगों आवास्थलो जाये नहीं तेवी तक्केदारी राखवी जोईए जो आविकोई स्थान खुलो मड़ी आवशे तो पन कारवाई करवामा आवशे उपरांत लोकों ने पन अपील छे के जियां सुधी आ संक्रमन फैलावानू बंद ना थाए त्या सुधी कोईपन प्रकारना सामाजेक पारिवारिक के धार्मिक मिलावडा न योजे आ संक्रमन थी लोकों ने बचावा माटे राज्ये ना तमाम नागरिकों नी सहकार जरूरी छे प्रत्येक व्यक्ति ना सहकार थीज आ लडाई मा सफलता मडशे हालना समय मा लोकोंने मेडिकल सेवाओने तातकालिक मली रहे ते खुबच जरूरी छे मेडिकल सेवाओने शरुआत थीज लोकडाउन मापन मुक्ति आपवा माँ आवेल छे आसंदर बे राज्यमा तमाम स्थले डॉक्टर्स पोताने क्लिनेक खोलवाने छूट प्राप्त छे कोईपन डॉक्टरने पोताने सेवा स्थले जता आवता अटकावामा आवता न थी प्राइवेट प्राक्टेस करता डॉक्टर बो तानू क्लिनिक शरू करवा मांगता हुए तो ते माटे पुलीस तरफ थी तेमने पूर्तु सहयोग आपवामा आवशे डॉक्टर सहित मेडिकल सेवाओ साथे जोडायला तमाम लोगोंने मीडियम ना मध्यम थी जनावू छूँ के आवा लोकोंने पुलीस तरफ थी पूर्तु सहयोग आपवामा आवी रहया छे याने आगड़ पन आपवामा आवशे डिटेन करवामा आवेल वाहनों पैकी गईकाले राज्यमा कुल 8,035 वाहनों मुक्ट करवामा आवेल छे हाल सुधी मा कुल 1,87,565 वाहनों मुक्ट करवामा आवेल छे सुसायटी ना CCTV पुलिस द्वारा चेक करवामा आवे छे अने ते आधारे गईकाले राज्यमा कुल 20 गुनाओ दाखेल करी तेर लोगो नी धरपकड करवामा आवेल छे राज्यमा आज सुधी मा आवा कुल 567 गुना मा 828 लोगों नी धरपकड करवा मा आवेल छे लोगडाउन चालू छे त्यां सुधी पुलीस द्वारा सतत ड्रोन, CCTV अने ANPR ना माध्यम थी नजर राखवा मा आवी रहया छे अने जियां लोगडाउन भांग नो बनावो ध्याने आवे छे त्यां काईदेसर नी कारवाई पन करवा मा आवी रहया छे गईकाले राज्यमा ड्रोन ना फुटेज नी मदद थी कुल 155 गुनाओं दाखिल थेल छे आज सुधी मा ड्रोन ना फुटेज ना मदद थी कुल 11355 गुनाओं दाखिल करी कुल 21301 लोगों नी धरपकड करवा मा आवेल छे सुशल मेडिया मोनेटरिंग आधारे खोटी माहिती अथवा अफवा अंगे ना फुटेज ना फुटेज ना फुटेज ना फुटेज ना आधारे गईकाले कुल 155 गुनाओं दाखिल करी ने सित्तर लोगों नी धरपकड करवा मा आवेल छे समग्र राज्य मा आज सुधीन मा आवा कुल 2639 गुना नोंधी कुल 3745 लोगों नी धरपकड पन करवा मा आवेल छे सोशल मेडिया मोनेटरिंग आधारे खोटी माहिती अथवा अफवा अंगे ना 11 गुना दाखिल करवा मा आवेल छे सोशल मेडिया उपर अफवाव फैलावता गय काले सित्तर अकाउंट पुलीस द्वारा बंद करवा मा आवेल छे अत्यार सुधी मा कुल 328 अकाउंट पुलीस द्वारा मा समग्र राज्य मा बंद करावा मा आवेल छे ए अन्पियार ना अनालेसिस थी गईकाले 42 गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 1130 गुनाओ दाखिल थेल छे विडियोग्राफर द्वारा थेल शूटिंग ना अधारे गईकाले कुल 132 गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 2540 गुनाओ दाखिल थेल छे प्रहरी जेवा खास वाहनों उपर जे कैमरा लगेल छे तेनी मदद थी गईकाले 56 गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 823 गुनाओ दाखिल थेल छे गईकाल थी आज दिन सुधी ना गुनाओ नी विगत जाहर नमा भंग नी गुनाओ नी संख्या 223 गुरंटाइन करेल व्यक्तियों द्वारा काईदा भंग ना गुनाओ नी संख्या 782 अन्य गुनाओ 531 गईकालना कुल गुना 3586 आज दिन सुधी ना कुल गुना 1,34,281 आरोपी अटक करेला नी संख्या 4,349 जप्त करेल वाहनों नी संख्या 6,522 बननिये प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र घर पर रहो, स्वस्त रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनिये और जिम्मेदार बनाईये से शुरू कर रहा हूँ संपून राज्य में रेड जोन, औरेंज जोन और ग्रीन जोन ऐसे तीन जोन में सरकार की गाइडलाइन के अनुसार संक्रमन को रोकने के लिए ज्यादा से ज्यादा फोर्स के साथ सुरक्षा विवस्था लागू की जा रही है खास करके एहमदाबाद शहर के कंटेन्मेंट एरिया की सुरक्षा विवस्था और चुस्त करने का निर्ने लिया गया है अब तक कंटेन्मेंट एरिया की सुरक्षा में जो फोर्स है उसमें पैरा मिलिटरी फोर्स की तैनाती भी होगी केंद्र सरकार के द्वारा राजिक को और साथ कंपनी पैरा मिलिटरी फोर्स दी गई है जिसमें छे कमपनी BSF और एक कमपनी CISF का समावेश होता है इन में से चार कमपनी BSF और एक कमपनी RAF जो DG Reserve था उसको भी एहमदाबाद शहर में कंटेंडमेंट एरिया की सुरक्षा के लिए दे दी गई है एहमदाबाद शहर को आगे दी गई तीन पेरा मिलिटरी कमपनी और हाल में दी गई पाँच कमपनी को मिलाके CAPF की कुल आठ कमपनी के साथ साथ सुरक्षा विवस्ता और करी की जाएगी DG Reserve की उसमें एक RAF की कमपनी भी जोड़ी जाती है और अब कुल एहमदाबाद में SRPF के साथ 38 कमपनिया मोहिया कराई गई है राज के अन्य शहर सूरत और बरोडा में भी कंटेन्मेंट एरिया की सुरक्षा में CAPF का उप्योग किया जाएगा बरोडा शहर में हाल दो कमपनी पैरा मिलिटरी तेनात है सूरत शहर में तीन कमपनी पैरा मिलिटरी दी गई थी और तीन और पैरा मिलिटरी कमपनी दी जाएगी जिससे सूरत शहर की कंटेन्मेंट एरिया में कुल छे कमपनी के साथ सूरक्षा वेवस्था कड़ी की जा रही है पेरामिल्टरी फोर्स के जवान और राज्य पुलीस के अधिकारी और जवान उचे मनोबल के साथ संक्रमण के खिलाफ इस लड़ाई में डट कर फर्ज निभा रहे हैं और आगे भी लोगों को संक्रमण से बचाने के लिए ऐसे ही सेवा में जुटे रहेंगे ऐसा मुझे संपूर्ण विश्वास है फर्ज पर सेनात सभी पुलीस कर्मियों को मास्क दिया गया है और सभी को सूचित किया गया है कि ड्रिल की तरह अपने हाथों को साबुन और सैनिटाइजर से हर दो तीन घंटे साफ्ट करते रहें सरकार की गाइडलाइन के अनुसार और इंजोन और ग्रीन जोन में भी सुरक्षा विवस्था मजबूत की गई है श्रमिकों को अपने वतन भेजने की प्रक्रिया आयोजन बद्ध और नियमित रूप से कारे रत है खास करके तीन प्रकार के जोन में प्रतिबंदित प्रवत्तियों का भी ध्यान रखना जरूरी है पहली बात है कि इन तीन जोन में तमाम प्रकार के धार्मिक स्थानों और धार्मिक सम्मेलन हेतू इकठे होने पर सरकार की गाइडलाइन के अनुसार प्रतिबंद है जिसमें सभी लोगों और धर्म गुरों को फिर से अपील है कि धर्म स्थानों को बंद रखें और कोई धार्मिक हेतू लोग इकठा ना हो ये खास ध्यान रखें पुलीस के द्वारा धार्मिक स्थानों की नियमित रूप से चेकिंग की जा रही है ज्यादा लोग इकठे होने पर पुलीस कारवाई जरूर करेगी आज एहमदाबाद शहर में गुरुद्वारे में इकठे हुए लोगों पे पुलीस ने गुना दर्ज किया है सभी प्रकार के जोन में दूसरी प्रतिबंदित प्रवत्ती सेक्षनिक स्थान और मनोरंजन के स्थान है स्कूल, कॉलेज, थीटर, मॉल, स्मैरेज हौल, पार्टी प्लोट जैसे सारुजनिक स्थान प्रतिबंदित रहेंगे इनके संचालोकों को आपके माध्यम से अपील है कि इन स्थानों को खोलें नहीं ऐसे स्थानों को खोलने पे कानूनी कारिवाई की जाएगी सभी नागरिकों से अपील है कि संक्रमण को फैलाने से रोकने के लिए सभी प्रकार के सामाजिक पारिवारिक और धार्मिक सम्मेलन का आयोजन न करें इस संक्रमन से बचने के लिए सभी नागरिकों का सहयोग आवश्यक है प्रत्येक व्यक्ति के सहकार से ही इस लड़ाई में संपूर्ण सफलता मिल सकेगी लोगों को इस समय मेडिकल सेवाएं जल्द मिलती रहें इसलिए मेडिकल सेवाओं को पहले से ही लॉकडाउन से मुक्ति दी गई है इस दंदर्म में राज्य के सभी जगे डॉक्टर्स अपनी क्लिनिक खोलने की छूट प्राप्त हुई है इसलिए डॉक्टर्स को ऐसी सेवा के दौरान आगे जाने से रोका भी नहीं जा रहा है प्राइवेट प्रैक्टर्स करने वाले डॉक्टर्स अगर अपने क्लिनिक शुरू करना चाहते हैं तो पुलिस की तरफ से उनको पूरा स्वयोग दिया जाएगा कल डिटेन किये वाहनों मेंसे राज्य में कुल 8035 वाहन मुक्त किये गए हैं और अब तक कल 1,8755 वाहन मुक्त हुए हैं सुसाइटी में लगे CCTV चेक किये जा रहे हैं राज्य में कल ऐसे 20 गुना दाखिल हुए हैं और 13 लोगों को पकड़ा गया है अब तक ऐसे 567 गुना में 828 लोगों को हिरासत में लिया गया है जब तक लॉकडाउन अमल में है तब तक पुलीस के द्वारा निरंतर, ड्रोन, CCTV और A.M.P.R. के माध्यम से नजर रखी जा रही है जहां लॉकडाउन के उलंगन का घटना ध्यान पे आती है, वहीं कानुनी कारवाई भी होती है राजे में कल ड्रोन की मदद से कुल 155 गुना दर्ज हुए है अब तक कुल ऐसे 11,355 गुना दर्ज किये गए है अब तक ऐसे गुना में कुल 21,391 लोगों को हिरासत में लिया गया है CCTV फुटेज के आधार पर कल कुल 60 गुना दर्ज करके 70 लोगों को हिरासत में लिया गया है अब तक ऐसे कुल 2629 गुना में संपूर्ण राज्य में दर्ज हुए है अब तक ऐसे गुणा में कुल 3,795 लोगों को हिरासत में लिया गया है सोशल मीडिया मौनिटरिंग के अधार पर गलत खबर या अफवा के कुल 11 गुना दर्ज़ किये गए है अब तक ऐसे 668 गुना राज़्े में दर्ज़ हुए है और उनमें 1388 लोगों को हिरासत में लिया गया है सोशल मीडिया के द्वारा अफवाह फैलाने पर पुलीस के द्वारा 17 अकाउंट बंद किये गए हैं अभी तक कुल 628 अकाउंट पुलीस के द्वारा बंद किये जा चुके हैं कल A.N.P.R. के अनालेसिस के द्वारा 42 गुना और आज तक कुल 1113 गुना दर्ज हुए है विडियो ग्राफर द्वारा किये गए शूटिंग के आधार पर कुल 132 गुना और आज तक कुल ऐसे 2540 गुना दर्ज हुए है प्रहरी जैसे वाहनों पे जिन पे कैमरे लगे हैं उनकी मदद से कुल 56 गुना और अब तक ऐसे कुल 883 गुना दर्ज किये गए है झाल झाल झाल